मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर। शिक्षा कभी व्यर्थ नहीं होती, चाहे वह किसी भी तरह ग्रहण की गई हो। मैं सिद्धार्थ शर्मा आप सभी का IGNOU Study Center चैनल में स्वागत करता हूं, जो यूट्यूब पर इग्नू के स्टडी वीडियोस और नोट्स का सबसे अच्छा चैनल है। इस एक वीडियो में ही B C A की B C S eleven book के Block 1 Unit 2 को नोट्स के साथ पूरे यूनिट को Explain करूंगा, वो भी बुक के टॉपिक को सीरियल वाइज उसके Structure के साथ, जिसमें कंप्यूटर के घटक यानी components, number system, binary number, decimal और हेक्साडेसिमल और उनका कन्वर्जन यानी एक दूसरे में बदलना, ASCII कोड उसके चार्ट के साथ और Unicode. यह चैनल आपको नोट्स हर वीडियो के साथ बिल्कुल फ्री प्रोवाइड करता है। आपको दो हज़ार से तीन हज़ार रुपये नोट्स के लिए खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं। आपके लिए इससे अच्छा स्टडी चैनल नहीं मिलेगा, इसलिए please subscribe, like and share this channel. और अगर आपको इसमें से कोई टॉपिक बाई चांस नहीं समझ आता तो कमेंट करके बता देना, नेक्स्ट वीडियो में उस टॉपिक को Explain करूंगा। अब वीडियो शुरू करते हैं।
Unit two, functioning of a computer, computer संरचना के कार्य। इसका सबसे पहले Structure देख लेते हैं। सबसे पहले हमें Introduction पढ़ना है, उसके बाद Objectives, उसके बाद में तीसरा टॉपिक है components of a digital computer and their role. इसमें तीन टॉपिक हैं, components of a digital computer यानी डिजिटल कंप्यूटर के घटक, और दूसरा टॉपिक है computer as a data processor, data processor के रूप में कंप्यूटर। तीसरा है language of a digital computers यानी डिजिटल कंप्यूटर्स की भाषा। उसके बाद फिर Number System है, जिसमें हमें तीन टॉपिक्स पढ़ना है, binary number system, binary codes, ASCII and Unicodes, और ASCII कोड का चार्ट भी देखना है और नंबर कन्वर्जन भी करना है, decimal to binary, binary to decimal, ऐसे हेक्साडेसिमल टू बाइनरी और ऐसे बहुत सारे हैं। उसके बाद में है Concept of instruction, निर्देशों की अवधारणा। फिर element of C P U and their role, C P U के घटक और उनका महत्व या भूमिका। उसके बाद में पूरे यूनिट की Summary पढ़नी है यानी सारांश।
अब Introduction से पढ़ना स्टार्ट करते हैं। This unit aims to identify the major component of a digital computer and to describe the functions performed by them. इस यूनिट का उद्देश्य डिजिटल कंप्यूटर के मुख्य घटकों को पहचानना और उनके कार्यों को जो उनके द्वारा किए जाते हैं उनको जानना है। अब इसके उद्देश्य देखते हैं कि हम इस यूनिट को पढ़ने के बाद क्या क्या समझ सकते हैं और उनसे क्या क्या कर सकते हैं। After going through this unit you should be able to identify the major component of a digital computer. Digital computer के प्रमुख घटकों की पहचान करना।
Understand the role of each component and their interconnection. हर घटक और उनके अंतःक्रिया की भूमिका को समझना। कंप्यूटर के घटकों यानी तत्वों के अंदर की जो क्रियाएं होती हैं उनको समझना। Understand the language of digital computers. Digital computer की भाषाएं समझना। Describe the decimal and binary number system. Decimal और बाइनरी number system का वर्णन करना। Describe the binary codes and their use. Binary codes का इस्तेमाल और उनका वर्णन करना। Perform inter number system conversion. Inter number system का रूपांतरण करना। Distinguish between weighted and unweighted codes, यानी जो ज़्यादा आकार के कोड्स हैं उनको और कम आकार के कोड्स के बारे में जानना कि कौन से कोड्स कम आकार के होते हैं, यानी जिन कोड्स से कंप्यूटर की मेमोरी कम भरती है और जिन कोड्स से कंप्यूटर की मेमोरी ज़्यादा भरती है उनमें अंतर के उनके बारे में जानना। Describe the ASCII and Unicode. ASCII और Unicode के बारे में जानना और उनका वर्णन करना। Understand the format of machine instructions. Machine instructions के बारे में जानना कि वह किस किस फॉर्मेट में होते हैं। Describe the function performed by control unit and arithmetic and logic unit. Control unit और अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट के फंक्शंस यानी कार्यों के बारे में जानना कि वो कैसे परफॉर्म करते हैं। अब पढ़ेंगे components of a digital computer and their role, यानी डिजिटल कंप्यूटर के घटक और उनकी भूमिका। Figure two point one presents a block diagram of a digital computer identifying the key component and their interconnection. चित्र दो पॉइंट वन डिजिटल कंप्यूटर का ब्लॉक डायग्राम प्रस्तुत करता है, जिससे कंप्यूटर के अंदर के घटकों और उनके कनेक्शन के बारे में जानकारी मिलती है। फिगर टू पॉइंट वन में यह दर्शाया गया है कि इनपुट डिवाइस यानी कीबोर्ड, माउस से हम जो जानकारी कंप्यूटर में अंकित करते हैं वह सी पी यू में जाती है। सी पी यू यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसके अंदर कंट्रोल यूनिट और अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है, जो इंस्ट्रक्शंस की प्रोसेसिंग का काम करते हैं और स्टोरेज में उनको सेव करते हैं और फिर आउटपुट यानी मॉनिटर, प्रिंटर के द्वारा उनको दर्शाया जाता है। The key element of a digital computer as elaborated in the block diagram given in the figure two point one include central processing unit, input, output and memory. The central processing unit C P U is like the brain of the computer. चित्र दो पॉइंट वन में दिए गए ब्लॉक आरेख में विस्तारित डिजिटल कंप्यूटर के प्रमुख तत्वों में शामिल है केंद्रीय प्रसंस्करण इकाई, इनपुट, आउटपुट और मेमोरी, जिसमें central processing unit C P U digital computer का मस्तिष्क कहा जाता है। Input devices like keyboard, mouse are used to read the instruction and data to be processed and output devices like monitor, printer display the result obtained after executing the program. Input device यानी कीबोर्ड, माउस इत्यादि का उपयोग निर्देशों और डेटा को संशोधित करने के लिए किया जाता है और आउटपुट डिवाइस मॉनिटर, प्रिंटर इत्यादि प्रोग्राम को निष्पादित करने के बाद प्राप्त परिणामों को प्रदर्शित करते हैं।
अब पढ़ते हैं कि कंप्यूटर एक डाटा प्रोसेसर के रूप में कैसे काम करता है, इसके बारे में जानते हैं। Computer takes the raw data as input and perform several operations on these data in order to produce. Computer takes the raw data as input and perform several operations on these data in order to produce the desired output. So it acts as a processing unit. So it acts as a processing unit for those data. Computer raw data को इनपुट के रूप में ले जाता है और वांछित आउटपुट को प्रदर्शित करने के लिए इन डेटा पर कई संचालन करता है, ताकि यह उन डेटा के लिए प्रोसेसिंग यूनिट यानी प्रसंस्करण इकाई के रूप में कार्य कर सके। यह उन डेटा के लिए प्रोसेसिंग यूनिट यानी प्रसंस्करण इकाई के रूप में कार्य करता है। आप चित्र दो पॉइंट दो में यह देख सकते हैं कि रॉ डाटा इनपुट के रूप में प्रोसेसर में जाता है और रॉ डाटा प्रोसेस होने के बाद आउटपुट के रूप में हमें इंफॉर्मेशन मिलती है। Language of digital computer. Digital computer की भाषाएं कि कंप्यूटर कौन सी भाषा का इस्तेमाल करता है जिससे वह हमारे इंस्ट्रक्शंस को समझता है और उनका प्रोसेस करता है। Digital computers are electronic devices which operate on two valued logic, on and off. Digital computer electronic device हैं जो दो लॉजिक चालू और बंद पर काम करते हैं, zero and one number and using binary language. यह बाइनरी कोड सिस्टम जीरो और एक नंबर का उपयोग करता है और बाइनरी भाषा का उपयोग करता है, जिससे कंप्यूटर हमारे इंस्ट्रक्शंस को समझता है कि उसको कैसे प्रोसेस करना है। चित्र दो पॉइंट तीन layered view of computer system. Computer system का परतवार चित्रण। इसमें सबसे बीच में हार्डवेयर है जिससे मिलकर कंप्यूटर बना होता है और इन्हीं हार्डवेयर्स में इंस्ट्रक्शंस का प्रोसेस होता है जो यूज़र इसमें दिखाया गया है सबसे बाहर वाली परत से भेजे जाते हैं। उसके बाद में वो इंस्ट्रक्शंस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में जाते हैं, फिर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर से सिस्टम सॉफ्टवेयर में, फिर हार्डवेयर में जाकर के प्रोसेस होते हैं, फिर हार्डवेयर से सिस्टम सॉफ्टवेयर, फिर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, फिर यूज़र को वो आउटपुट के रूप में दिखते हैं। अब Number System मतलब संख्या प्रणाली के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें Binary number system मुख्य है। Number System में जिसका आधार आर है, बाइनरी में आर की वैल्यू दो होती है, यानी इसमें सिर्फ दो प्रतीक होते हैं, जीरो और एक। ऑक्टल Number System में आर की वैल्यू आठ होती है, यानी इसमें आठ प्रतीक होते हैं। हेक्साडेसिमल में सोलह, इसमें सोलह नंबर और वर्ड्स को मिलाकर प्रतीक होते हैं। अब सबसे पहले Binary number system के बारे में देखते हैं।
Binary number system. The binary number system has base two and therefore uses only two distinct symbols zero and one. Any number in binary is written only by using these two symbols. Binary number system में इसका बेस यानी आधार दो है और इसीलिए केवल दो अलग अलग प्रतीकों का उपयोग करता है, जीरो और एक। बाइनरी में किसी भी संख्या को इन दो प्रतीकों का उपयोग करके ही लिखा जाता है। यानी कोई भी वर्ड हो, कोई भी संख्या हो, आप उसे इंस्ट्रक्शन के रूप में, जैसे ए वर्ड टाइप किया तो कंप्यूटर में इंस्ट्रक्शंस बाइनरी नंबर के फॉर्म में जाते हैं, जीरो एक जीरो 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 एक जीरो ऐसे करके जाते हैं, जिससे कंप्यूटर हमारी भाषा का प्रोसेस करके उसे प्रदर्शित करता है कि हमने ए टाइप किया है या फिर और कुछ टाइप किया है। ऐसे ही डेसिमल Number System है। इसके अतिरिक्त अभी जो दो बताए थे, ऑक्टल और हेक्साडेसिमल, अब इन सब में कन्वर्जन यानी रूपांतरण के बारे में देखते हैं कि कैसे रूपांतरण करते हैं। बाइनरी से डेसिमल में, डेसिमल से बाइनरी नंबर में, बाइनरी से हेक्साडेसिमल में, हेक्साडेसिमल से बाइनरी में। सबसे पहले ये तीन नंबर्स हैं जिनका रूपांतरण डेसिमल में किया हुआ है। आप इन नंबर्स में देख सकते हैं, इनके नीचे ब्रैकेट्स के बाहर में दो लिखा है, यानी ये इसका बेस है। ये जो नंबर्स हैं ये बाइनरी नंबर हैं। One zero one zero one ये पहला वाला, ये बाइनरी नंबर, इसलिए इसके नीचे दो बेस लिखा है। इस तरह से हम बाइनरी नंबर लिखते हैं, इनके नीचे बेस टू लगा करके। और इसका आंसर इक्कीस, जिसका बेस टेन है, यानी टेन बेस वाले को डेसिमल नंबर, डेसिमल नंबर का बेस क्या होता है, टेन होता है। जैसे ऑक्टल का एट, हेक्साडेसिमल का सोलह, जिसमें जितने प्रतीक होते हैं उसमें उतना ही बेस लिखते हैं। बाइनरी से दशमलव में कन्वर्जन, ये तीन उदाहरण हैं, इनके बारे में देखते हैं कि इनका कन्वर्जन कैसे हुआ है। सबसे पहला वाला देखते हैं जिसमें one zero one zero one है और उसका बेस टू है, यानी ये बाइनरी नंबर है। इसका कन्वर्जन दशमलव में हुआ है तो उसका आंसर आया है इक्कीस। ये कैसे हुआ इसके बारे में अब देखते हैं। सबसे पहले जिधर बेस टू लिखा है उधर से बाइनरी नंबर की गिनती करेंगे। सबसे पहले जो बेस टू के पास है उस वाले एक को दो की वैल्यू ज़ीरो लिखेंगे, क्योंकि वो सबसे पहले शुरुआत में है तो उसकी सबसे पहले वैल्यू ज़ीरो होगी ऊपर, ठीक है। उसके बाद में फिर ज़ीरो है, पावर जो लगेगी दो की पावर एक लगेगी। इधर आप देख सकते हैं टू की पावर फोर है, प्लस टू की पावर टू है, प्लस टू की पावर ज़ीरो, तो जो सबसे इधर वाला है एक, उसकी ही ये दो की पावर ज़ीरो लिखी है। और उसके बाद में ज़ीरो वाले को छोड़ दिया जिसमें एक था, मतलब कि जिसकी पावर एक लगनी थी उसको छोड़ दिया क्योंकि वो इस जगह पर जीरो लिखा है, तो जितने भी जीरो वाले हैं वो सब छोड़ देंगे, ठीक है, सिर्फ एक वाले को लिखेंगे, जहाँ एक लिखा होगा वहीं पर लिखेंगे। अब ये बीच वाला जो एक लिखा है उसमें देखिए दो की पावर दो है, क्योंकि जो ये जीरो वाला है उसको लिखा नहीं, उस उसमें दो की पावर एक होती, लेकिन अब ये जीरो वैल्यू है तो इसका लिखेंगे नहीं। ऐसे ही फिर जीरो एक छोड़ा, इस जीरो की जो बीच वाले एक के बाद में जो जीरो है इसकी पावर दो की पावर तीन होती, लेकिन इसको छोड़ दिया। और उसके बाद में फिर एक है लास्ट में, उसमें दो की पावर कितनी होगी, चार, टू की पावर फोर प्लस टू की पावर टू प्लस टू की पावर जीरो, इन सबको सॉल्व कर लेंगे और इसका आंसर अब इक्कीस आ गया। और इक्कीस ये जो है अब ये दशमलव नंबर है। ऐसे ही सेकंड नंबर वाला one zero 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 one one base two यानी बाइनरी नंबर, इसको भी दशमलव में बदला है तो इसका आंसर आया है पैंतीस। ये भी ऊपर की तरह ही हुआ है। बेस टू के पास वाले एक में टू की पावर कितनी है, जीरो, तो इधर टू की पावर जीरो लिखा है। उसके बाद दूसरे नंबर पर जो एक है उसकी अब कितनी होगी, पहले वाले की तो जीरो हो चुकी, अब इसकी एक होगी क्योंकि ये इसके जस्ट बाद में है, तो जीरो के बाद क्या आता है, एक, तो अब दो की वैल्यू क्या होगी, एक, टू की पावर जीरो प्लस टू की पावर वन, ये ट्रिपल जीरो ट्रिपल जीरो है तो मतलब यहाँ पर अब कुछ नहीं लिखा जाएगा, इन सबको छोड़ करके जो लास्ट वाले एक है उसकी अब करेंगे, तो वो कितने नंबर पर है, छठे नंबर पर, मतलब उस जगह पर टू की पावर फाइव होगी क्योंकि जीरो भी इधर गिना जाता है, एक से शुरुआत नहीं होती, जीरो से शुरुआत होती है, टू की पावर जीरो से। छठे नंबर पे है तो टू की पावर टू की पावर फाइव। अब इन सबको जोड़ लेंगे और इसका आंसर थर्टी फाइव आ जाएगा। ऐसे ही नीचे वाला है, इसमें पॉइंट के जो इधर है उनको माइनस मिलेंगे, मतलब कि जो पॉइंट के बाद जीरो है उसको माइनस वन, टू की पावर माइनस वन, और दूसरे नंबर वाले को टू की पावर माइनस टू, और तीसरे नंबर वाले को टू की पावर माइनस थ्री, और जीरो वाले जितने भी हैं उनको हटा करके जितने वन वन हैं उनको ही टू की पावर में करेंगे। पॉइंट के बाद दूसरे नंबर पे वन है, इस जगह पर टू की पावर माइनस टू, और उसके बाद में टू की पावर माइनस थ्री जो तीसरे नंबर पर है। उधर वाले जो प्लस वाले हैं और इधर माइनस वाले, इन सबको अब जोड़ लेंगे तो टू की पावर माइनस थ्री मतलब वन बटे एट, और इधर टू की पावर माइनस टू मतलब वन बटे फोर, और टू की पावर थ्री मतलब एट। इन सबको इनके साथ जोड़ेंगे तो इसका आंसर आया है ten point three seven five. इसका आंसर दशमलव नंबर में ten point three seven five है।
ये तो हुआ बाइनरी से दशमलव में कन्वर्जन। आप दशमलव से बाइनरी में कन्वर्जन कैसे करते हैं इसके बारे में देखते हैं। जैसे हमारे पास डेसिमल नंबर इकतालीस दशमलव छः आठ सात पाँच है, इसको हमें बाइनरी में कन्वर्ट करना है। अब इसका कन्वर्जन देखते हैं कैसे होता है। सबसे पहले इकतालीस दशमलव छः आठ सात पाँच को दो भागों में बांट लेंगे, इकतालीस और दूसरे भाग को पॉइंट छः आठ सात पाँच में कर देंगे। अब सबसे पहले इकतालीस को सॉल्व करेंगे। इसमें सबको दो से भाग करना होता है, तो सबसे पहले इकतालीस को दो से भाग करेंगे तो इसका रिमाइंडर एक बचेगा और बीस क्वेश्चन जिसे हमें फिर से दो से डिवाइड करना है। तो अब बीस को दो से डिवाइड करेंगे तो दस बचेंगे और रिमाइंडर कितना बचेगा, जीरो, यानी शेषफल जीरो होगा। फिर दस को दो से भाग करेंगे तो इसका भी रिमाइंडर यानी शेषफल जीरो होगा और अब पाँच बचेंगे जिन्हें हमें फिर से दो से डिवाइड करना है और पाँच को दो से डिवाइड करने पर दो आएगा और रिमाइंडर शेषफल एक बचेगा। फिर दो को दो से डिवाइड करेंगे जिससे रिमाइंडर जीरो आएगा। अब एक को दो से डिवाइड करेंगे तो एक दो से अब डिवाइड होगा नहीं और ज़्यादा करना भी नहीं है, तो अब जो वैल्यू है क्वेश्चन की वो ज़ीरो हो जाएगी और शेषफल जो है हमारा एक बच जाएगा। अब जो ये रिमाइंडर हैं यही हमारी बाइनरी नंबर हैं जिनको हमें नीचे से ऊपर की ओर लिखना है। One zero one zero zero one, यानी इकतालीस का आंसर बाइनरी नंबर में क्या हुआ, one zero one zero zero one. अब ऐसे ही जो फ्रैक्शनल पार्ट है इसका इकतालीस पॉइंट जो छः सात पाँच ऐसे था, अब उसका हम देखेंगे point six eight seven five का अब करेंगे। लेकिन ये जो है ये पॉइंट के इधर होती है, तो अब हम इसको दो से गुणा करेंगे भाग करने की बजाय, और उसका जो इंटीजर पार्ट आएगा अब वो हमारा आंसर होगा। सबसे पहले zero point six eight seven five का गुणा दो से करने पर one point three seven five zero होगा, लेकिन एक बार में दो से गुणा करने पर पॉइंट के इधर जो भी आता है वन आए या जीरो आए उसे हमें लिखना है। इस बार वन आया तो हमें सबसे पहले इंटीजर पार्ट मिला वन। अब फिर से जो zero point three seven five बचा इसको फिर से अब दो से गुणा करेंगे। अब दो से गुणा करने पर zero point seven five zero zero हुआ। अब इधर इंटीजर पार्ट में हमें क्या दिख रहा है, जीरो, तो अब जीरो को लिख देंगे। ऐसे ही सारे करेंगे। उसके बाद में हमारा ये आंसर आया। अब इसको ऊपर से नीचे की ओर वैल्यू लिखेंगे क्योंकि ये हमने गुणा किया है और वो भाग किया था तो उसको नीचे से ऊपर की ओर लिखा था, इसको अब ऊपर से नीचे की ओर। तो अब दशमलव नंबर का आंसर क्या हुआ, point six eight seven five का आंसर वन जीरो वन वन हुआ। इकतालीस का answer one zero one zero zero one था, फ्रैक्शनल पार्ट का आंसर वन जीरो वन वन। तो अब इन दोनों को मिला करके one zero one zero zero one point one zero zero one one answer हो गया इसका। अगर आप ये कन्वर्जन अभी समझे नहीं हैं तो इसके आगे आप समझ जाएंगे।
अभी और भी बताएंगे इसके बारे में। ये दो नीचे के टॉपिक आप खुद समझ सकते हैं, जिसमें है डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्जन, दशमलव संख्या तेरह दी हुई है और इसे आपको बाइनरी नंबर में कन्वर्ट करना है। तो मैंने जैसे ऊपर बताया वैसे ही आप कन्वर्ट कर लेना। और उसके बाद में है binary number one zero one zero one one, इसको डेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो इसका आंसर भी दिया है, कन्वर्जन भी दिया है, तो आप इसको समझ लेना। अब हेक्साडेसिमल टू बाइनरी और बाइनरी टू हेक्साडेसिमल में कन्वर्जन देखते हैं। ये बहुत सरल है, आप आपको बस वैल्यू जाननी है कि किसकी क्या होती है। जैसे दो की value zero zero one zero होती है और इसमें सोलह नंबर होते हैं, हेक्साडेसिमल में सोलह नंबर होते हैं। जीरो से लेकर जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये दस नंबर ये हुए और A B C D E और एफ तक अल्फ़ाबेट्स होते हैं। टोटल हेक्साडेसिमल number system में सोलह प्रतीक होते हैं। हर हेक्साडेसिमल नंबर और अल्फ़ाबेट को बाइनरी number system में पढ़ लेना और बस आप आसानी से हेक्साडेसिमल से बाइनरी में कन्वर्ट कर पाएंगे। जैसे टू की value zero zero one zero होती है, डी की value one one zero one होती है और फाइव की value zero one zero one होती है। अब टू डी फाइव की वैल्यू क्या आ जाएगी, जो ये नीचे लिखे हुए हैं इन सबको एक में मिला देंगे, बस यही वैल्यू हो जाएगी बाइनरी नंबर में। और ऐसे ही इसका उल्टा करेंगे। ये जो कन्वर्ट करने के लिए वैल्यू दी हुई है तो इनको चार चार के फॉर्म में सबसे पहले अलग अलग लिख लेंगे। जैसे वन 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 वन, ये सबसे पहले इधर से इधर से करेंगे जिधर बेस टू लिखा है, तो इधर वन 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 हो गया। उसके बाद में फिर जीरो वन जीरो वन है, तो इनको सबको चार चार के फॉर्म में लिख लेंगे। आखिर में दस बचेगा, तो दस बचा उसके आगे जीरो जीरो बढ़ा लेंगे। अब ये भी चार अंक हो गए। इन वैल्यूज़ को अब हेक्साडेसिमल प्रतीकों में देखेंगे और उनका आंसर लिखेंगे। जैसे वन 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 का होता है F, one zero one zero का होता है ए, वन जीरो जीरो वन का होता है नाइन और जीरो जीरो वन जीरो का होता है टू। अब इन सबको साथ में लिख देंगे टू नाइन ए एफ, यही हो जाएगा हमारा answer two nine A F. अब Binary codes को विस्तारपूर्वक पढ़ते हैं। Binary codes only based on two digit zero and one. It is machine language. Binary code केवल दो अंकों जीरो और एक पर आधारित होते हैं। यह मशीनी भाषा है। And other are converter codes. अन्य बाइनरी भाषा के कन्वर्टर कोड हैं जिन्हें मशीन समझ सकती है। B C D code for representing decimal numbers, ASCII code for information interchange between computer and keyboard, Unicode for use over internet.
And reflected gray code are some commonly studied binary code system. दशमलव संख्याओं का प्रतिनिधित्व करने के लिए बी सी डी कोड, यानी दशमलव संख्याओं को दर्शाने के लिए B C D code, computer और कीबोर्ड के बीच सूचना के आदान प्रदान के लिए ASCII कोड, इंटरनेट पर उपयोग के लिए Unicode और परावर्तित ग्रे कोड। आमतौर पर बाइनरी कोड सिस्टम का अध्ययन किया जाता है। अब ASCII और Unicode के बारे में पढ़ते हैं और ASCII कोड का चार्ट भी देखते हैं कि चार्ट में क्या होता है।
ASCII is an alphanumeric code used for representing numbers, alphabets, punctuations, symbols and other control characters. ASCII एक अल्फान्यूमेरिक कोड है जिसका उपयोग संख्याओं, अक्षरों, विराम चिन्हों, प्रतीकों और अन्य नियंत्रण वर्णों को दर्शाने के लिए किया जाता है।
ASCII codes represent text in computers, communications equipment and other devices that use text.
ASCII code computer, संचार उपकरण और अन्य उपकरणों में टेक्स्ट को दर्शाते हैं।
Its first commercial use was as a seven bit teleprinter code promoted by Bell Data Services.
इसका पहला व्यावसायिक उपयोग बेल डाटा सेवाओं द्वारा प्रचारित सात बिट टेलीप्रिंटर कोड के रूप में किया गया था।
Work on ASCII formally began on October sixth, nineteen sixty with the first meeting of the American Standard Association's A S A X three point two sub committee. ASCII पर काम औपचारिक रूप से छह अक्टूबर उन्नीस सौ साठ को अमेरिकी मानक संघ ए एस ए की एक्स थ्री पॉइंट टू उप समिति की पहली बैठक के साथ हुआ था। अब इस चार्ट को समझ लेते हैं कि इस चार्ट में क्या क्या कैसे कैसे लिखा है और कैसे हम ASCII नंबर्स को समझ सकते हैं। ASCII कोड बाइनरी नंबर में सात बिट और आठ बिट में होता है। इस चार्ट में सेवन बिट ASCII कोड दर्शाया गया है। ASCII कोड की जोन वैल्यू ऊपर दी हुई है। B five, B six, B seven जो तीर के निशान हैं वो दर्शा रहे हैं इनके आगे की संख्या। ये जीरो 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 और zero zero one, zero one zero, zero one one और वन जीरो जीरो, ये सब जो लाइन से ऊपर हैं ये ASCII कोड के जोन नंबर हैं जो सेवन बिट के लिए हैं। और बाईं साइड में जो चार नंबर लिखे हैं B one, B two, B three, B four, ये कोड्स हैं, ये बाइनरी कोड्स हैं। वो भी बाइनरी कोड्स हैं, ये भी बाइनरी कोड्स हैं। वो जोन है और ये मेन कोड्स हैं इनके नंबर के। अभी इनके बारे में पूरा समझेंगे, एक एक नंबर, अल्फ़ाबेट और सिंबल्स का कैसे हम ASCII कोड निकाल सकते हैं। ये बाईं साइड में कोड्स लिखे हैं, आप इनको देखिए, B one, B two, B three, B four.
जीरो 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 जीरो, ये चार कोड हैं सबसे पहले वाली लाइन में। और उसके दूसरे नंबर पे है जीरो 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 वन और तीसरे नंबर पे है जीरो जीरो वन जीरो और फिर चौथे पे जीरो जीरो वन वन। ये हैं B one, B two, B three और B four, B five, B six, B seven ऊपर वाली लाइन में लिखे हुए हैं। कोड्स और जोन के बाद में ये रो की संख्या और कॉलम की संख्या लिखी हुई है, जो जीरो से सात तक कॉलम है zero one two three four five six seven और row zero one two three four five six seven से लेकर फिफ्टीन तक हैं। पंक्तियाँ कितनी हैं? पंद्रह। और इन लाइनों के बाद में फिर वैल्यूज़ हैं, जैसे null, D L E, S O H, ये सारी वैल्यू हैं। एस पी के जस्ट बगल में zero one two three four five six seven eight nine. अगर इन नंबर्स का ASCII कोड सेवन बिट में लिखना है तो हम इस चार्ट के ज़रिए हम लिख सकते हैं। जीरो जीरो नंबर वाली रो में है और कॉलम नंबर थ्री है। जीरो नंबर वाली रो और कॉलम नंबर थ्री पर जीरो है। ऊपर जो इसका जोन लिखा हुआ है B seven, B six, B five, ये जीरो वन वन, ये नंबर सबसे पहले जीरो वन वन लिखेंगे। उसके बाद में फिर जो जीरो वाली रो है इसके लेफ्ट साइड में जो नंबर लिखे हैं ये जीरो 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 जीरो, इन नंबर्स को लिखेंगे और यही हमारा ASCII कोड हो जाएगा। जीरो का ASCII कोड हुआ zero one one zero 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 zero. ऐसे ही जीरो के बाद वन नंबर का, वन नंबर किस रो में है? पहली वाली रो में, कॉलम नंबर तीन है। जिस कॉलम में वन है उसमें सबसे ऊपर जो जोन लिखा है इसका जीरो वन वन, इसको पहले लिखेंगे। उसके बाद में जिस रो में उसके बाद में जिस रो में वन है यानी वन नंबर वाली रो जिसका कोड है जीरो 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 वन, zone लिखने के बाद में फिर इसको लिखेंगे। इसका ASCII कोड क्या हो जाएगा? जीरो वन वन और जीरो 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 वन। ऐसे ही अगर हमको अल्फ़ाबेट्स का देखना है, जैसे ए का, बी का, सी का, डी का, जो इसके बाद में वन टू थ्री जो लिखा है इसके राइट साइड में जो अल्फ़ाबेट्स लिखे हैं, अगर हमको इनका देखना है तो इनका भी ऐसे ही निकाल सकते हैं। जैसे हम सबसे पहले ए का अगर ASCII कोड निकालना चाहें, ए जिस कॉलम में है उसके सबसे ऊपर जो जोन है वन जीरो जीरो, इस जोन को सबसे पहले लिखेंगे। उसके बाद में जिस रो में है यानी जिस पंक्ति में है, ये वन नंबर वाली पंक्ति में है, इसका कोड है जीरो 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 वन, फिर इसको लिखेंगे तो वन जीरो जीरो और जीरो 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 वन ये लिखेंगे, यही हमारा ए का ASCII कोड हो गया। ऐसे ही सारे नंबर और सिंबल्स का निकाल सकते हैं। ये ASCII कोड इस काम में आते हैं जब हम कोई वर्ड टाइप करते हैं, जैसे हमने टाइप किया C H A R T, तो हमको सी लिखना पड़ेगा, एच लिखना पड़ेगा, ए लिखना पड़ेगा और आर और टी, इतने वर्ड हमको लिखने पड़ेंगे। जब हम सी वाली बटन प्रेस करेंगे तो सी का जो ASCII code होता है वो कंप्यूटर में इंफॉर्मेशन के रूप में जाएगा और फिर कंप्यूटर उसको समझेगा कि ये ऐसा है। वो सी सी के रूप में नहीं जाता है, वो ASCII कोड के रूप में जाता है, जिसे कंप्यूटर समझता है, हम लोग नहीं। हर एक कंप्यूटर को समझने के लिए ASCII कोड बनाया गया है, जिससे वही इंस्ट्रक्शन अगर दूसरे कंप्यूटर में पहुंच जाए तो वो कंप्यूटर पहचान ले कि ये सी लिखा हुआ है और उस कोड को वो पहचान करके सी बना दे। ऐसे होता है ASCII कोड का काम। इसी तरह Unicode और सबका काम। ASCII कोड का इस्तेमाल कंप्यूटर में किसी अन्य काम के लिए किया जाता है और Unicode का इस्तेमाल किसी अन्य काम के, जैसे H T M L. The most commonly used character encoding on the World Wide Web was U S ASCII until December two thousand seven when it was surpassed by U T F eight. World Wide Web पर सबसे अधिक इस्तेमाल किया जाने वाला कैरेक्टर एनकोडिंग दिसंबर दो हज़ार सात तक यू एस ASCII था। उसके बाद में यू टी एफ एट द्वारा इसे आगे बढ़ाया गया। Unicode is a computing industry standard for the consistent encoding, represented and handling of text expressed in most of the world's writing systems. Unicode दुनिया के अधिकांश लेखन प्रणालियों में एक्सप्रेस्ड टेक्स्ट के लगातार एनकोडिंग दर्शाने और हैंडलिंग के लिए एक कंप्यूटिंग इंडस्ट्री मानक है। Unicode consist of a repository of more than one lakh seven thousand characters covering ninety scripts, a set of codes, charts for visual reference and character properties such as upper and lower case, an encoding methodology and set of standard character encodings. Unicode में एक लाख सात हज़ार वर्णों से अधिक का प्रदर्शन होता है, जिसमें नब्बे स्क्रिप्ट शामिल होते हैं। दृश्य संदर्भ के लिए कोड चार्ट का एक सेट, एक एनकोडिंग पद्धति और मानक वर्ण अंत का सेट होता है। The most commonly used encoding are U T F eight, which uses one byte for any ASCII characters, which have the same code values in both U T F eight and ASCII encoding, and up to four bytes for other characters. सबसे अधिक उपयोग किए जाने वाले एनकोडिंग U T F eight हैं, जो किसी ASCII वर्णों के लिए एक बाइट का उपयोग करता है, जिसमें यू टी एफ एट और ASCII एनकोडिंग दोनों में समान कोड मान होते हैं और अन्य वर्णों के लिए चार बाइट्स तक होते हैं। ASCII कोड का जो आकार है वो सेवन बिट या एट बिट होता है और इसमें एट बिट का इस्तेमाल होता है और ASCII और Unicode की एनकोडिंग समान है यू टी एफ एट और ASCII की। इसी कारण यू टी एफ एट ज़्यादा इस्तेमाल होता है और यह बहुत कम स्थान लेता है। U T F sixteen, U T F thirty two और भी हैं जो जो ज़्यादा स्थान ग्रहण करते हैं, लेकिन सबसे अच्छा यू टी एफ एट ही माना जाता है। ये आवश्यकता पड़ने पर फोर बाइट्स का भी स्थान ले लेता है।
Concept of instructions, निर्देश की अवधारणा। The entire set of instructions that can be executed by the processor directly through the logic in hardware from the instruction set of the processor. Hardware में तर्क के माध्यम से प्रोसेसर द्वारा सीधे निष्पादित किए जा सकने वाले निर्देशों का पूरा सेट प्रोसेसर का निर्देश सेट बनाता है। An instruction tells the processor what task is to be performed and what micro operation need to be completed to perform the task. एक निर्देश प्रोसेसर को बताता है कि कौन सा कार्य किया जाना है और कार्य को करने के लिए कौन से सूक्ष्म संचालन को पूरा करने की आवश्यकता है। प्रत्येक निर्देश में दो भाग होते हैं। Every instructions is comprised of two parts, O P codes and operands. प्रत्येक निर्देश में दो भाग होते हैं, ओ पी कोड और operands. The O P code specifies the operation to be performed and the operands provide the data on which the operation is to be performed. O P code किए जाने वाले ऑपरेशन को निर्दिष्ट करता है और ऑपरेंड डेटा प्रदान करता है जिस पर ऑपरेशन किया जाना है। अब इस टेबल में आप देख सकते हैं कि किसके लिए कौन सा ओ पी कोड है। जैसे एडिशन के लिए जीरो जीरो जीरो, सब्सट्रैक्शन के लिए जीरो जीरो वन, मल्टीप्लिकेशन के लिए जीरो वन जीरो, ऐसे ही सारे ऑपरेशन के लिए ओ पी कोड उनके सामने लिखे हैं। The operands are decimal digits and therefore also need to be converted to binary code system to pass them as operands to the processor. Operands दशमलव अंक होते हैं, ऑपरेंड दशमलव अंक होते हैं और इसीलिए उन्हें प्रोसेसर को ऑपरेंड के रूप में पास करने के लिए बाइनरी कोड सिस्टम में परिवर्तित करने की भी आवश्यकता होती है। अब एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि कंप्यूटर में इंस्ट्रक्शंस कैसे जाते हैं। ये देख सकते हैं, ये इंस्ट्रक्शंस लिखे हैं तीन और इधर उनके इफेक्ट लिखे हैं। The O P code for addition as described in the table is zero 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 and the B C D codes for nine three two and five are one zero zero one, zero zero one one, zero zero one zero and zero one zero one respectively. Table में वर्णित जोड़ के लिए O P code zero zero है और नौ तीन दो और पाँच के लिए बी सी डी कोड क्रमशः एक जीरो जीरो एक, जीरो जीरो एक एक, जीरो जीरो एक जीरो और जीरो वन जीरो वन है। ये जो जीरो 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 है ये ओ पी कोड है और उसके बाद में फिर ये सारे जितने भी हैं ये ऑपरेंड्स हैं, जिसमें वन जीरो जीरो वन लिखा है, उसके बाद में फिर जीरो जीरो वन वन लिखा है और आप देख सकते हैं सबका अलग अलग है। नौ का वन जीरो जीरो वन है, फिर जीरो जीरो वन वन है और ऐसे ही सारे लिखे हैं। टू का फिर लिखा है, फिर फाइव का लिखा है। ऐसे ही दूसरा वाला इंस्ट्रक्शन है जिसमें कॉम्प्लीमेंट का ओ पी कोड सबसे पहले लिखा जाएगा, फिर एट का ऑपरेंड कोड और फाइव का लिखा जाएगा।
The control unit is responsible for overall control and coordination of instruction execution. नियंत्रण इकाई निर्देश के एग्जीक्यूशन के समग्र नियंत्रण और समन्वय के लिए जिम्मेदार है। सबसे पहले कोड्स का एग्जीक्यूशन करना, उसके बाद में फिर मॉनिटर पर प्रदर्शित करना, ये सारा काम कंट्रोल यूनिट से होता है। अब element of C P U and their role, यानी सी पी यू के तत्व और उनकी भूमिका के बारे में पढ़ेंगे। The C P U is a complex I C chip having millions of transistors. C P U एक जटिल आई सी चिप है जिसमें लाखों ट्रांजिस्टर होते हैं। As mentioned earlier, C P U has three major identifiable parts: control unit C U, arithmetic and logic unit A L U and a set of registers. जैसा कि पहले उल्लेख किया गया है, सी पी यू के तीन प्रमुख पहचान योग्य भाग हैं: नियंत्रण इकाई सी यू, अंकगणित और तर्क इकाई ए एल यू और रजिस्टरों का एक set. The C P U chip is interfaced with other component of the computer through a system bus. C P U chip को सिस्टम बस के माध्यम से कंप्यूटर के अन्य घटकों के साथ जोड़ा जाता है। The registers in C P U perform two roles. User visible registers used to store temporary data items and other user accessible information usable for machine और असेंबली लैंग्वेज प्रोग्रामर्स।
C P U में रजिस्टर दो भूमिकाएं निभाते हैं। सबसे पहले है यूज़र विजिबल रजिस्टर्स, यानी उपयोगकर्ता दृश्यमान रजिस्टर। मशीन या असेंबली भाषा प्रोग्रामर के लिए उपयोगी अस्थायी डेटा आइटम और अन्य उपयोगकर्ता सुलभ जानकारी को स्टोर करने के लिए उपयोग किया जाता है। यानी इसमें ऐसी जानकारियाँ स्टोर की जाती हैं
जो प्रोग्रामर के लिए सुलभ बनाती हैं। यानी इसमें अस्थायी डेटा और यूज़र के लिए अन्य सुलभ जानकारियाँ स्टोर की जाती हैं। Control and status registers used by control unit to control and coordinate the operation of the processor. इसका दूसरा इस्तेमाल प्रोसेसर के कार्यों में सहयोग के लिए होता है और उनके कार्य को कंट्रोल के लिए होता है। The control unit of the processor is that unit which controls and coordinate the execution of instruction by the processor. Processor की नियंत्रण इकाई वह इकाई है जो प्रोसेसर द्वारा निर्देशों के निष्पादन को नियंत्रित और समन्वित करती है।
The micro program control has a control memory, a P ROM. यह एक पी रोम होती है which store the sequence of micro operations.
Micro program control में एक कंट्रोल मेमोरी यानी पी रोम चिप होती है जो माइक्रो ऑपरेशन के अनुक्रम को स्टोर करती है। The arithmetic logic unit is that part of the C P U that actually perform arithmetic and logical operation on data.
आप ये चित्र के जरिए समझ सकते हैं कि इसमें कैसे इंस्ट्रक्शंस आते हैं और कैसे जाते हैं। आप पूरे यूनिट के सारांश के बारे में पढ़ते हैं कि हमने अभी तक क्या क्या पढ़ा और क्या क्या सीखा। This unit has introduced you to the component of a digital computer and their roles. इस इकाई ने आपको एक डिजिटल कंप्यूटर के घटकों और उनकी भूमिकाओं से परिचित कराया है। A digital computer has C P U, memory, input and output as constituents element. एक डिजिटल कंप्यूटर में C P U, memory, input और आउटपुट घटक तत्वों के रूप में होते हैं। Digital computers use binary language. Digital computer binary भाषा का उपयोग करते हैं। The binary number system is analogous to two valued Boolean logic. द्विआधारी संख्या प्रणाली दो वैल्यूड बुलियन तर्क के अनुरूप है। Decimal numbers and alphabets are represented as binary codes for being processed by the computer. दशमलव संख्याओं और अक्षरों को कंप्यूटर द्वारा संसाधित किए जाने के लिए बाइनरी कोड के रूप में दर्शाया जाता है। The unit describes the ASCII and Unicode system in the brief. इकाई संक्षेप में ASCII और Unicode कोड प्रणालियों का वर्णन करती है। ASCII is the code used for information interchange between keyboard and computer. ASCII वह कोड है जिसका उपयोग कीबोर्ड और कंप्यूटर के बीच सूचनाओं के आदान प्रदान के लिए किया जाता है। Unicode is a universal code system widely used over the internet. Unicode एक सार्वभौमिक कोड प्रणाली है जिसका व्यापक रूप से इंटरनेट पर उपयोग किया जाता है। The unit also introduced you with the concept and format of a machine instructions. इकाई ने आपको इकाई इकाई ने आपको मशीन निर्देश की अवधारणा और प्रारूप से भी परिचित कराया। An instruction an instruction cycle involves fetch, decode, execute and write back cycles. एक निर्देश चक्र में वापस लाना, डिकोड करना, निष्पादित करना और लिखना शामिल है। The three key component of C P U are C U, A L U and registers. C U, L U और registers. C U controls and coordinate the execution of instructions. Control unit निर्देशों के निष्पादन को नियंत्रित करता है और समन्वित करता है। A L U actually perform the operations. A L U वास्तव में संचालन करता है। C P U registers work as temporary storage for executing instructions. C P U registers निर्देशों के निष्पादित करने के लिए अस्थायी भंडारण के रूप में कार्य करता है। Thanks for watching. Please subscribe channel.
Are you all my personal dream?